आज का Kitchen tips बहुत ही यूजफुल है, जो आपके किचन और घर के काम को आसान करेंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Priti Rasoi में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो ज़रा सा भी पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बड़ा बर्तन लेंगे और इसमें डालेंगे चावल। अब यहाँ पर आप कोई भी चावल ले सकती हैं जो चावल आपका ख़राब होने वाला है, यानी मानसून सीजन में अगर आपको लगता है कि चावल या दाल में कीड़े लगने वाले हैं या फिर लग जाएगा तो उसको आप ऐसे ही रखी हैं या कोई केमिकल दवा का यूज नहीं करना चाहती हैं तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ये तरीका आपको अच्छा भी लगेगा और एकदम बेस्ट भी रहेगा। साल भर तक आपका चावल या दाल ख़राब नहीं होगा। तो उसके लिए एक किलो चावल में आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालना है। तो इस तरीके से बस एक जगह ही हल्दी पाउडर को डाल देना है चावल के ऊपर। अब यहाँ पर आपको लेना है मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। एक चम्मच सरसों का तेल हल्दी के ऊपर डालना है। अब दोनों को अच्छे से आपको इस तरीके से मिला लेना है चावल में। अब एक हाथ से काम नहीं होगा, दोनों हाथ को लगाइए और इस तरीके से चावल को उठाइए और रब करते जाइए। जितना भी हल्दी और तेल है पूरा चावल में लग जाना चाहिए। एक एक चावल के दाने पर हल्दी और तेल कोट हो जाना चाहिए। इस तरीके से आपको लगाना है। अगर ज़्यादा क्वांटिटी में चावल स्टोर करने वाली हैं तो आप क्या करें कि थोड़ा-थोड़ा चावल एक बड़े बर्तन में निकाल कर इस तरीके से लगा दें हल्दी और तेल। सरसों का तेल जो होता है वो उसमें थोड़ा सा कड़वापन होता है, जिसकी वजह से इसमें कीड़े बिल्कुल भी नहीं लगते हैं। तो सरसों का तेल और हल्दी आप इस तरीके से अपने दाल में भी लगा सकती हैं, दाल भी ख़राब नहीं होगा। अब इसे आप डब्बे में भर कर रख दीजिए। एक साल तक आपका जो चावल या दाल जो भी रहेगा बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। कोई दवा कोई केमिकल का यूज नहीं करना है। ये पूरी तरीके से सेफ़ है, एकदम हेल्दी तरीका है। आपको ये बहुत ही यूजफुल लगेगा। तो बारिश में अनाज अब ख़राब होने का झंझट ख़त्म। यहाँ पर मेरे पास एक पॉलीथीन पड़ा है। ये पॉलीथीन कुछ इस तरीके का है, ये देखिए। जब हम लेगिंग्स वगैरह ख़रीद कर लेके आते हैं तो इस तरीके के पैकेट में मिलता है, तो हम इसे फेंक देते हैं, मगर बिल्कुल भी मत फेंकिएगा। इसको कैसे आपको यूज़ करना है अपने बेडरूम में वो मैं आपको बताती हूँ। तो इसे हम तीन तरीके से यूज़ करेंगे फ्रेंड। एक पैसा भी खर्च नहीं होगा, मगर ये हमारे बहुत काम का होगा। तो इसके ऊपर वाला जो हिस्सा है ना, आगे का साइड, उसको हमें यू शेप में थोड़ा सा कट कर लेना है। उसके बाद ये जो बटन्स हम लगाते हैं ना ऊपर का, इसे ऐसे खोल कर रखना है ऊपर की साइड।
फ्रेंड, कई सारे लोगों का बेड ऐसा रहता है जिसमें कि ड्रावर नहीं रहता है। जैसा कि मेरा आप देख सकती हैं इसमें ड्रावर नहीं है, तो हमें कुछ छोटी-छोटी चीज़ों को रखना रहता है तो उसके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। तो मैं क्या करती हूँ कि ये जो पॉलीथीन है ना, इसको मैं अपने बेड के साइड में इस तरीके से गद्दे के नीचे लगा कर रखूँगी। अब जो हमारे टीवी का रिमोट है या फिर किसी किसी को आदत रहती है कि रात को मोबाइल देखते हैं और साइड में रखकर सो जाते हैं, तो सर के पास कभी भी मोबाइल रख के मत सोइएगा फ्रेंड। इस तरीके से आप इस पाउच में रख सकती हैं, या मैगजीन पढ़ती हैं तो उसे भी रख सकती हैं, या किसी का कोई मेडिसिन है जो रात को लेती हैं तो उसको भी आप इसके अंदर रख सकती हैं। तो आप इसे कैसे यूज़ करना चाहती हैं वो आपकी चॉइस है, मगर ये है बहुत काम का, एक पैसा भी खर्च नहीं हुआ, कबाड़ से जुगाड़ हो गया। अब चलिए दूसरा तरीका देखते हैं। तो दूसरे के लिए मैं क्या करूँगी कि इसके जो ऊपर का ये साइड है ना, ये जो हुक वाला, इसे ही पूरा हमें काट कर पहले निकाल लेना है इस तरीके से। अब ये पूरा लेबल हो गया है, तो इसके आगे के साइड को हमें यू शेप में कट करना है। तो थोड़ा-थोड़ा साइड से छोड़कर बस ऊपर के लेयर को हमें काटना है, नीचे के नहीं, नीचे के लेयर को ऐसे ही सीधा रखना है। तो देखिए मैंने इसको कुछ इस तरीके से कट कर लिया है। अब चलिए इसे यूज़ करते हैं अपने सोफ़े के लिए। तो सोफ़े में हमें इसे दबाना नहीं है फ्रेंड, हमें क्या करना है, इसके पीछे के साइड में एक डबल साइड टेप लगाना है। तो पीछे के साइड में ऊपर के साइड इस तरीके से टेप को लगा दीजिए। अब इसे आप अपने सोफ़े के साइड में लगा दीजिए। फ्रेंड, होता क्या है कि जब टीवी का रिमोट हम लेकर बैठते हैं तो टीवी तो देख लेते हैं, बंद भी कर देते हैं और रिमोट सोफ़े पर ही छोड़ देते हैं। कई सारे घरों में ऐसे ही होता है और किसके किसके यहाँ ऐसा होता है मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और साथ में ये भी बताइएगा कि आप मेरे वीडियो को कहाँ से देख रही हैं, मुझे खुशी होगी। तो आप इसमें अपने टीवी के रिमोट को रख सकती हैं, एक सेपरेट जगह इसके लिए बन जाएगा और आपका रिमोट भी ख़राब नहीं होगा। कभी-कभी उठते बैठते रिमोट नीचे भी आ जाता है, बच्चे उछलते कूदते हैं तो उनके पैर के भी नीचे आ जाता है। तो आप टीवी के रिमोट को रखने के लिए इसे ट्राई कर सकती हैं, ये बहुत ही यूज़फुल है। मुझे ये तरीका अच्छा लगा, आप भी बताइएगा कैसा लगा। या फिर आप इसे अपने लाइट बोर्ड के नीचे दीवार में भी इस तरीके से चिपका सकती हैं। मोबाइल जब हम चार्जिंग में लगाते हैं तो मोबाइल को रखने के लिए कहीं जगह नहीं रहता है, तो हम चार्जर के ऊपर ही रख देते हैं। ऐसी गलती ना करें क्योंकि कभी-कभी गलती से मोबाइल अगर गिर जाता है तो ख़राब हो जाता है। तो आप इस तरीके से इस पॉकेट में रख दें, बस यहाँ पर टेप आपको अच्छा वाला यूज़ करना है।
जब भी हम कोलगेट के पेस्ट को निकालते हैं तो होता क्या है, थोड़ा कोलगेट आगे के साइड से आता है तो थोड़ा पीछे नीचे खिसक जाता है। फिर दूसरी बार निकालते हैं तो आता ही नहीं है। फिर बेलन से इस तरीके से ऊपर तो कर लेते हैं, उसके बाद भी वही होता है। जब इसे दबाते हैं तो ये देखिए आधा नीचे की साइड आ गया। तो हर बार तो बेलन लेकर इसे बेलते नहीं रहेंगे, तो उसके लिए आप क्या करें, इस तरीके का पैकेट सील करने का पिन ले लें। ये पिन तो सबके यहीं होता है, अगर नहीं है तो आप ख़रीद लीजिए क्योंकि ये बहुत ही सस्ते में आता है मगर बहुत ही यूजफुल रहता है। तो आप इस तरीके से टूथपेस्ट को आगे के साइड करके उसके बाद पिन को लगा दीजिए। कितना भी दबाएंगी मगर टूथपेस्ट पीछे नहीं जाएगा। बारिश के मौसम में जो हमारे हेलमेट रहते हैं ये गीले हो जाते हैं। कहीं पर भी लगाकर बाहर जाओ, बस बारिश हुआ कि गीला हो गया और हमें लगता है कि बहुत ज़्यादा गीला नहीं हुआ है, ये पानी नहीं सोखेगा, मगर ऊपर से गीला होने के बावजूद भी इसमें मॉइस्चर हो जाता है और कुछ इस तरीके के वाइट वाइट से फफूंद भी लगने लगते हैं अगर नहीं ध्यान दे तो। तो इसे बारिश में कैसे क्लीन करें जिससे ये इसमें का मॉइस्चर भी ख़त्म हो जाए और इसमें जो बैड स्मेल आता है वो भी ख़त्म हो जाए। तो उसके लिए आपको लेना है एक छन्नी। बस इस तरीके से एक छन्नी ले लें और छन्नी में आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डालें और इस तरीके से बेकिंग सोडा को छन्नी के थ्रू हेलमेट में डाल देना है। बस हल्का हल्का सा हमें इसमें स्प्रेड करना है। छन्नी लगाने का मतलब ये था फ्रेंड कि इससे एकदम इक्वल गिरेगा और थोड़ा थोड़ा गिरेगा। अगर डायरेक्ट आप हाथ से इसमें डालेंगी तो ज़्यादा बेकिंग सोडा गिर जाएगा और कहीं कहीं पर गिरेगा ही नहीं। और देखिए मैंने इसमें पूरा बेकिंग सोडा डाल दिया है। अब इसे हमें 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। टाइम है तो आधे घंटे के लिए छोड़ दें। तब तक हम ये वाला टिप देख लेते हैं। जब भी हम इस तरीके के जार में अचार वगैरह रखते हैं तो इसे हम गर्म पानी से धोते हैं, 3 से 4 बार धुलते हैं, उसके बाद भी इसमें से अचार का स्मेल ख़त्म ही नहीं होता। तो स्मेल ख़त्म करने के लिए आप इस तरीके से न्यूज़पेपर का एक टुकड़ा लें, बॉल बनाकर इसके अंदर डाल दीजिए, बंद करके रात भर के लिए रख दीजिए। उसके बाद सुबह में पूरा अचार का स्मेल ख़त्म हो जाएगा जार में से। अभी पूरा 20 मिनट हो गया है और जो बेकिंग सोडा है उसने अपना काम कर दिया है। तो अब हमें क्या करना है कि एक टिश्यू पेपर लेंगे और इस तरीके से इसे फोल्ड करके बेकिंग सोडा को ऐसे रब करेंगे हेलमेट के अंदर। जब आप रब करेंगी तो जितना भी इसमें गंदगी रहेगा वो पूरा अच्छे से टिश्यू पेपर में आ जाएगा, यानी ये अच्छे से क्लीन भी हो जाएगा और इसमें जो बैड स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाएगा। और जब आप इसे रखेंगी तो इसमें फफूंद भी नहीं लगेगा। तो देखिए मैंने इसे टिश्यू पेपर से अच्छे से पोंछ लिया है। अगर आपके पास टिश्यू पेपर नहीं है तो आप कॉटन के कपड़े से भी इसे पोंछ सकती हैं। तो चलिए अब इसे कपड़े से भी अच्छे से पोंछ लेते हैं।
और ये लीजिए, हेलमेट एकदम अच्छे से क्लीन हो गया है, इसमें का बैड स्मेल भी ख़त्म हो गया है और पहले से ये ड्राई भी हो गया है। तो है ना कमाल का टिप। आप इस टिप को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। अच्छा चलिए ये बताइए कि आपको इसमें से कौन सा टिप ज़्यादा अच्छा लगा, कमेंट करके बताना बिल्कुल से मत भूलिएगा। और इतना यूजफुल वीडियो है तो एक लाइक तो बनता ही है, लाइक करना कंजूसी मत करिएगा। चैनल पर नए आए हैं, यूट्यूब फैमिली से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा।